नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Yojana online 4u पर। दोस्तों एक बार फिर आपके सामने एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर हाजिर हुए हैं। दोस्तों आपको बता दें कि मनरेगा में 1278 पदों पर भर्ती निकाली गई है और दोस्तों यह भर्ती महिला और पुरुष दोनों के लिए है, यानी कि महिला और पुरुष दोनों ही आवेदन कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों इसमें आपका जो एग्जाम है वह नहीं कराया जाएगा, आपकी जो यहाँ पे चयन होने वाला है वह बिना परीक्षा के किया जाएगा। साथ ही दोस्तों इसमें क्या योग्यता रखी गई है, कार्य क्या करना होगा और कितनी आपकी सैलरी रहेगी, यहाँ पे आपको संपूर्ण जानकारी दी जाएगी। और दोस्तों यह भर्ती किन किन जिलों में होने जा रही है उसकी भी जानकारी आपको स्टेप बाय स्टेप दी जाएगी, उन जिलों के नाम भी आपको यहाँ पे बताए जाएंगे। और दोस्तों यह भर्ती किस तारीख से शुरू हो रही है उसके बारे में भी आपको जानकारी दी जाएगी। दोस्तों अगर आप भी आवेदन करना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, पूरा वॉच करिएगा, तभी आप समझ पाएंगे दोस्तों, क्योंकि स्टेप बाय स्टेप हम आपको यहाँ पे बताने वाले हैं कि इसमें कौन-कौन से पद दिए गए हैं और किन-किन पदों के लिए क्या-क्या योग्यता आपके पास होनी चाहिए। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपसे हमारा निवेदन है कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें दोस्तों, ताकि और भी व्यक्ति और भी महिलाएं इसके बारे में जान सकें और दोस्तों लाभ उठा सकें। तो शुरू करते हैं और दोस्तों आपको यहाँ पे संपूर्ण जानकारी दे देते हैं। दोस्तों नौकरी की तलाश कर रहे अभ्यर्थियों के लिए यह एक बड़ी खबर है। आपको बता दें कि महात्मा गांधी नरेगा योजना के अंतर्गत 1278 पदों पर दोस्तों यह सेवा योजन पोर्टल पर भर्ती निकाली गई है। दोस्तों अगर आप चाहें तो इनकी ऑफिशियल वेबसाइट आप यहां पे देख सकते हैं। इस ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर आप भर्ती की जांच कर सकते हैं। दोस्तों वहां पे आपको संपूर्ण जानकारी मिल जाएगी। दोस्तों आपको बता दें कि जो यह भर्ती निकाली गई है, जो इसके आवेदन है वह 9 अगस्त, यहाँ दोस्तों 9 अगस्त से और दोपहर 12 बजे से शुरू किए जाएंगे। दोस्तों किन किन जिलों में होने वाले हैं उसके बारे में भी आपको बताया जाएगा और किस पद के लिए आपको क्या योग्यता चाहिए होगी उसके बारे में भी आपको बताया जाएगा। दोस्तों वीडियो को पूरा वॉच करें, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें। अगर आप स्किप करते हैं दोस्तों तो आपसे जानकारी छूट जाएगी और दोस्तों आपसे मिस्टेक हो जाएगी। दोस्तों इन पदों पर भर्ती का चयन सेवा योजन पोर्टल द्वारा पहले आओ पहले पाओ की तर्ज पर एक रिक्त पद की दोस्तों रिक्त पद के सापेक्ष तीन आहार अभ्यर्थियों के आवेदन विभाग को भेजे जाएंगे। ये दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे बताया गया है, यहाँ पे पहले और पहले पाओ की तर्ज में, यानी कि दोस्तों यहाँ पे जो व्यक्ति है इसके लिए 9 अगस्त दोपहर 12 बजे से आवेदन कर पाएंगे। अब दोस्तों आगे जानकारी दी गई कि आपको किस किस पद पर आवेदन करना है और किस पद के लिए आपको क्या क्या योग्यता रखी गई है आपकी, और दोस्तों कितनी सैलरी आपको इसमें दी जाएगी। तो दोस्तों आगे जानकारी दी गई है। दोस्तों रिक्त पद के सापेक्ष जो तीन पहले आवेदकों की सूची भेजी जाएगी दोस्तों वह प्रमाणिक होगी। दोस्तों जो तीन सूची भेजी जाएगी वह प्रमाणिक होगी और इस बात की जानकारी आयुक्त ग्राम विकास अवेज कुमार तिवारी ने दी है। उन्होंने कहा है कि भर्ती प्रक्रिया जल्द ही शुरू होगी और दोस्तों इसके लिए निवेदक जो निर्देश है, सूचना है, वह दोस्तों जनसंपर्क विभाग को पत्र इसके बारे में लिखा है कि जल्द से जल्द उनकी जो भर्ती है वह शुरू कराई जाए। दोस्तों वैसे तो यहाँ पे डेट भी दे गई दे दी गई है, 9 अगस्त दोपहर 12 बजे से जो आपके आवेदन है वह शुरू कर दिए जाएंगे। दोस्तों आगे जानकारी दी गई है, उन्होंने कहा है कि अभ्यर्थी कुल रिक्तियों के सापेक्ष जितने अभ्यर्थी चाहें वह अपनी योग्यता के मुताबिक आवेदन कर सकते हैं। यानी कि दोस्तों चाहे आपकी कोई भी योग्यता हो, आप अपने पद के हिसाब से और अपनी योग्यता के हिसाब से आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे बताया गया है कि चयन प्रक्रिया में राज्य सरकार के आरक्षण संबंधी नियमों और उपनियमों का अनुपालन किया जाएगा। यानी दोस्तों जो आरक्षण व्यक्ति है जिन्होंने आरक्षण लिया हुआ है, ठीक है दोस्तों, उनको यहाँ पे छूट भी दी गई है और दोस्तों उनके लिए जो नियम है उनका अनुपालन किया जाएगा। अब दोस्तों किन किन जिलों में यह भर्ती होने जा रही है उनके बारे में भी आपको जानकारी दे देते हैं। दोस्तों जो यहाँ पे जिले दिए गए हैं वह आप यहाँ पे देख सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे जो जिला दिया गया है वह है लखनऊ, आगरा, अलीगढ़, अयोध्या और दोस्तों आजमगढ़, बरेली, बस्ती, चित्रकूट, देवीपटन, पाटन और दोस्तों गोरखपुर, झांसी, कानपुर, मिर्जापुर, प्रयागराज, वाराणसी, मुरादाबाद, सहारनपुर और दोस्तों मेरठ मंडल। यानी कि चौहत्तर जो ज़िले हैं दोस्तों, चौहत्तर ज़िलों में यह भर्ती निकाली जाएगी। ठीक है दोस्तों, अब ये तो रहे आपके ज़िले। अब बात करते हैं कि किन पदों पर आप यहाँ पे आवेदन कर पाएंगे। अब दोस्तों वह भी हम आपको बता देते हैं। दोस्तों जानकारी के मुताबिक इस भर्ती के जरिए एडमिशन प्रोग्राम दोस्तों add addition additional programme officer के जो यहाँ पे पद दिए गए हैं वह एक सौ इक्यानवे पद है और असिस्टेंट अकाउंटेंट के जो यहाँ पे पद है वह एक सौ सत्तानवे है और दोस्तों कंप्यूटर ऑपरेटर के जो यहाँ पे पद दिए गए हैं वह एक सौ सोलह हैं। तथा दोस्तों टेक्निकल के जो असिस्टेंट के पद यहाँ पे दिए गए हैं वह सात सौ चौहत्तर पद दिए गए हैं और दोस्तों ये पद, इन पदों पर आप आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों एडिशनल प्रोग्राम ऑफिसर के लिए न्यूनतम जो योग्यता है वह दोस्तों स्नातक उत्तर है, यानी कि दोस्तों आपकी जो यहाँ पे शिक्षा दी गई है वह डिग्री होनी चाहिए, आप ग्रेजुएशन होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, इसमें जो आपको मानदेय दिया जाएगा वह दोस्तों अट्ठाईस हज़ार रुपये। दोस्तों आप यहाँ पे देखिएगा अट्ठाईस हज़ार रुपये प्रति महीना आपको यहाँ पे मानदेय दिया जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों आगे जानकारी दी गई है वह भी हम आपको बता देते हैं। अब दोस्तों किसको कितनी सैलरी दी जाएगी वह आप यहाँ पे देख सकते हैं। दोस्तों ध्यान दीजिए, अकाउंट जो असिस्टेंट के यहाँ पे योग्यता वाले हैं, बीकॉम अनिवार्य है उनके लिए और दोस्तों जो मानदेय दिया जाएगा वह ग्यारह हज़ार दो सौ रुपये उनका प्रति माह का ये मानदेय दिया जाएगा। वहीं दोस्तों कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए जो यहाँ पे शिक्षा दी गई है वह ओ लेवल, यहाँ तो ओ लेवल या फिर यहाँ पे समक्ष उन्होंने कोई कंप्यूटर कोर्स किया हुआ हो तो इसके लिए आवेदन कर सकते हैं और उनके लिए भी यहाँ पे जो मानदेय होगा वह ग्यारह हज़ार दो सौ रुपये प्रति महीना के हिसाब से आपको दिया जाएगा। तो दोस्तों आपको बता दें अगर आपकी इन पदों के लिए दोस्तों योग्यता है तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं दोस्तों, और अच्छी खासी इसमें आप सैलरी भी प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे जो आपका इंटरव्यू होगा वह दोस्तों किस प्रकार से होगा, अगर आप नहीं जानते हैं तो दोस्तों आप हमें comment बॉक्स में जाकर बता दीजिएगा, हम उसके लिए भी एक वीडियो बना देंगे दोस्तों कि आपका किस प्रकार से इंटरव्यू लिया जाएगा और क्या-क्या क्वेश्चन उसमें पूछे जाएंगे। दोस्तों यहाँ पे आपका जो एग्जाम है वह नहीं कराया जाएगा, आपका एग्जाम यहाँ पे नहीं कराया जाएगा दोस्तों। आपको जहाँ पे सिलेक्शन होगा वह आपकी मेरिट के आधार पर ही किया जाएगा। ठीक है दोस्तों, आपकी शिक्षा के आधार पर ही यहाँ पे आपका जो सिलेक्शन है वह होने वाला है दोस्तों। तो आप 9 अगस्त दोपहर 12 बजे से आप आवेदन इसके लिए कर पाएंगे। दोस्तों अगर आप जानकारी अधिक चाहते हैं तो आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। आपको जानकारी कैसी लगी हमें comment बॉक्स में जाकर जरूर बताइएगा। और आपसे निवेदन है कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें दोस्तों, ताकि और भी महिला पुरुष इसके बारे में जान सके और आवेदन कर सकें। आपसे निवेदन है कि अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। अब मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए दोस्तों जय हिंद जय भारत।